हेलो फ्रेंड्स आजके इस क्लास में 68B BPSC के लिए इडूटेडिया का प्रैक्टिस सेट नमबर थर्ड लगाने वाले हैं तो आईए स्टार्ट करते हैं आजके इस क्लास को सबसे पहला कुश्चन निमलिखित में से दक्षिन भारत इस्थित एक मात्र महा जन्पत कौन सा था option B हो जाएगा राइट आंसर अस्मक आपको ध्यान रख लेना है नमबर शकेंड निमने वैसे किसके राज दर्बार में मेगास्तनीज ने एक राजदूत के रूप में शेवा की थी एराय टांसर चन्रगुप्त मौरी आपको बता देना है चन्रगुप्त मौरी के दर्बार में सेवा किया गया था किसके द्वारा पूछेगा तो मेगास्थनीश के रोप में नमबर थर्ड है किताब उल यामिनी किश्की रचना है किताब उल यामिनी उत्वी की रचना है नमबर फूर विजय नगर राज की अस्थापना हरी हर और बुक्का नमग तो भाई के द्वारा किया गया था कब डी राय टांसर वर्स 1936 में निमन में से किस अधिनियम के अंतरगत कमपनी के कैमचारियों को नीजी व्यापार करने पर पर्तिबंध लगा दिया गया था ये राय टांसर रैगोलेक्टिंग एक्ट 1773 के तहट क कैमचारियों को कमपनी का जो कैमचारिय था इनको नीजी व्यापार करने पर रोक लगा दिया गया था रंगपूर विद्रोह कहा पर हुआ था रंगपूर विद्रोह ये सही जवाब हो जाएगा बंगाल में हुआ था जमिनदार के खिलाफ ये विद्रोह हुआ था निमलिकित में से कौन जश्टिस आंदोलन से जुरे हुए थे देखिए जस्टिस आंदूलन अगर पूछेगा ध्यान रखें यह एक जाती आंदूलन था इसके सुर्वात हुई थी मद्रास में पूछेगा कव तो 1915 और 16 के टाइम में मन्जोली जन्जाती के द्वारा कहिए कि किया गया था इनके जो आपके मन्जोली जन्जाती थे ना इनके और से सी एन मुलेदियार और टी एम नायर ओप्शन नंबर आपका ए और बी ये दोनों साथ ही साथ एक और नाम आप ध्यान रख लें अच्छा रहेगा त्याग राज चेटी ऐसे समझे इन तीनों के द्वारा कहिए कि यहां आंदोलन से ये तीनों जुड़े हुए थे इसके लिए आपको आप्शन नंबर ए चुनना होगा वर्स 1937 में संपन प्रांती चुनाव में ने मिलिखिद में से किस प्रांत में कॉंग्रेस की सरकार नहीं बनी थी यहां पर ध्यान दे वर्स 1937 के चुनाव में कॉंग्रेस ने टूटल पाँच जगह पर जैसे मद्रास, संयुक्त प्रांत, मध्य प्रांत था, बिहार, उडिशा इन सब जगहों पर बहुमत प्राप्त कर लिया था ध्यान रखें कि पंजाब में मुस्लिम लीग और योनिनिस्ट पार्टी ने मिल करके संयुक्त सरकार बना ले थी बंगाल में कुरिशक प्रजाब पार्टी साथे साथ मुस्लिम लीग के द्वारा मिल करके सरकार बनाया गया था तो आप यहाँ पर ध्यान रखें option number A बंगाल और option number B पंजाब इन दोनों जगहों पर कॉंग्रेस के सरकार नहीं बने थी पाथ जगह पर बने थी यह ध्यान रखिएगा किसने निस्क्रिये विडियोत के सिध्धान का परतिपादन किया था देखिए समझेगा यहाँ पर आपको समझना होगा निस्क्रिये विडियोत के सिध्धान का परतिपादन अरविंद घोष के द्वारा किया गया था ध्यान रखें इनकी अनुशार जब तक अंग्रेज भारत छोड़कर नहीं चले जाते उनके खिलाब विरोध प्रदर्शन करते रहना चाहिए यह कहा गया था यानिकि निस्क्रिये विरोध था यह और यह अरविंद घोष आप नाम धियान रख लें इसलिए ऑप्शन नंबर यहाँ पर फिर आपका यह हो जाएगा सही जवाब भारत छोरो आंदोलन के दौरान कहा पर समानांतर सरकार की अस्थापना की गई थी सी राइट आंसर गोरकपूर में पॉली गारों का विद्रोह कहा पर हुआ था ए राइट आंसर पॉली गारों का विद्रोह हुआ था कहा पर तमिल नाडू में कॉंग्रेस के जिस अधिवेशन में पहली बार राष्ट्र गावन गाया गया था उसके अध्यक्ष का नाम बी सही जवाग विश्व नारायन धर आप बता देंगे लंदन में करजलवाईली की हत्या का जो समंध है वो किस्से है एराइट आसर मदन लाल धिंगरा से है ऐसे धियान रख लें वर्स 1909 का जो इश्वी था इसमें लंदन में करणतिकारी साहब ये थे मदन लाल इन्होंने करजलवाईली की हत्या कर दिये थे नमने कितने से कौन भारत छोरो आंदूलन के विशेष्टा नहीं थी यहाँ पे आपको option number E बताना होगा क्योंकि ध्यान रखें भारत छोरो आंदूलन के रूप में इस सब ही विशेष्टाए रही थी यानि कि इन चारों को आप यहाँ पे अगर टीक कर दें बिल्कुल सही होगा इसके लिए option number E बताना है आपको तीनों गोल मेज समिलनों में भाग लेने वाले व्यक्ति का नाम यहाँ पे दो नाम दिख रहा है आपको number first तेज बाहदूर सप्प्रो और second अमिटकर सहाव यह दोनों तीनों गोल मेज समिलनों में भाग लिये थे इसकी अध्यक्षता किस ने किया था बी राइट आंसर हो जाएगा वशुमित्र के द्वारा किया गया था number 17 भागत सिंग और बटुकेश्वर्दत ने केंद्रिये विधान सभा में बम फेका था कव ए राइट आंसर आठ अप्रेल 1929 को किस गवरेंडर जन्रल ने अफगानिस्तान के पर्ति फार्वर्ड निट्री का अनूसरन किया था ए राइट आंसर लौड लीटन के द्वारा किया गया था दा इंडियन नेशन समाचार पत्र की अस्थापना निम्न में से किसने किया था बतायत option number आपको यहाँ पर सी टीक कर दिना होगा महराजा कामिश्वर सिंग के द्वारा वर्स 1931 इस्वियाप ध्यान रखिएगा इसना मिना तर्भंगा के महराजा थे यह कामिश्वर सिंग इन्होंने दा इंडियन नेशन नामक समाचार पत्र का प्रकासन स्टार्ट किये थे यहाँ प्रकासन पूछेगा कहां से किया जाता था जगा बताईए इसके लिए आपको बताना है पत्ना बिहार की राजधानी पत्ना से की जाती थी काकोरी कांड को निमलिखित में से किस संगठन के करांती कारियों ने अंजाम दिया था ओप्शन नमबर यहाँ पे बी राइट आंसर हिंदुस्तान रिपबलिकन एसोसियेशन के द्वारा ये किया गया था ओप्शन भी सही जवाब है नेक्स्ट कोशन नमबर था 21 है किस वाइशराय के काल के दौरान स्वेत विद्रो हुआ था ओप्शन भी राइट आंसर लौर्ड रिपन जो है इनके समय में हुआ था कब हुआ था इनका कारिकाल कब रहा था ये 80 से 84 तक रहे थे ध्यान रखेंगी इस समय में क्या हुआ समझ लिए लौर्ड रिपन के समय में एक बिल आया था इलबर्ट बिल इलबर्ड बिल में भारतिय नियायद हिसों को यूरोपिय मुकद में को सुनने का अधिकार दिया गया था भारत में रहने वाले अंग्रेज इसका विरोध कर रहे थे इसे ही स्वेत विद्रो के नाम से जाना गया है द्वैत सासंत प्रणाली का जन्दाता निम्न में से कौन था दी राइट आंसर लियोनल कार्टिस सही जवाब हो जाएगा चौरी चौरा कांड हुआ था कव आप्शन नमबर बी सही जवाब पाच फरवरी वर्स 1922 को हुआ था चौरी चौरा कांड किसके द्वारा वर्स 1915 में काबूल में एक अंत्रिम शरकार जो है भारतिय सरकार इसका गठन किया गया था यहां पे होना है नहीं यह तो नहीं होगा ध्यान दें देखें सवाल पूछा किसके द्वारा वर्स 1935 में काबूल में एक अंत्रिम भारतिय सरकार ना सबसे पहले आप यहां पे ध्यान द क्योंकि इनके अलावा और भी कोई थे मुहम्मद बरकतुल्ला साहब थे यह दोनों मिलकर अफगानिस्तान में काबूल में एक अंत्रिम भारतिय सरकार का गठन किये थे अब आपको option number क्या ठीक करना है यह हो जाएगा सही जवाब किसने छेत्रिय भासा में सिक्षा और भासा पूलन का नेत्यत्य किया था किसने बेराइट आशर चिदंबरम पिलाई के द्वारा किया गया था अशोक के अभिलेखों की भासा का नाम भी सही जवाब प्राकिर्थ हो जाएगा किस वन्ष के शासकों ने सरपर्थम सीसे के सिक्के जारी किये थे ऑप्शन नमबर आपको सी बताना है साथ वाहन किये थे भारत में शामतवाद का उदे किस काल में हुआ था गुप्त काल के अंत समय से स्टार्ट हो गया था भारत में शामतवाद का उदे अमेर खुसरों ने फार्सी में जोहर का प्रथम विवरन लिखा है यह विवरन किस राजा के राज से समन्दित्था ओप्शन नमबर सी राइट आउसर हमेर देव के हमेर देव कहां कि साशक थे यह सवाल पूछा जा सकता है रन्थम्भोर आपको बताना है यह रन्थम्भोर के क्या थे साशक थे द्वित्य जैन संगित्ती कव आयोजित की गई थी ध्यान रखे 512 एश्वी में दूसरा वाला था जैन संगित्ती 512 में बल्लवी जो कि कुछ रात में पढ़ता है यही पर हुआ था किसे आधी विद्रोही कहा गया ओप्शन नंबर सी राइट आउसर तिलका मान जी को खेरा का यूद्ध कब हुआ था वर्स 707 में हुआ था खेरा का यूद्ध ए सही जवाब बिहार प्रादेशिक सम्मेलन का दूसरा आधी वेशन कहां पर आयोजित किया गया था बी राइट आउसर भागलपूर में किया गया था कब से कब तत आप यह दिहान राखियेगा नौशे लेकर के दस दो दिन अप्रेल का मन्थ था वर्स 1910 इस्वी था वर्स 1904 में हिंदुस्तान रिव्यू में प्रकासित दी पार्टिशन आफ दी लोवर प्रोविन्सेज एंड अल्टरनेटिव प्रपोजल लेक किसके द्वारा लिखा गया था 35 का राइट आंसर आप्चन नंबर आपको सी बताना है सचिदानन सिन्हा के द्वारा 36 पर आईए पत्ना लोव विकली के संपादक का नाम ए राइट आंसर डॉक्टर राजेंदर परसाथ सही जबाब हो जाएगा ठीक है वर्स 1915 में मुस्लिम लिख के बंबाई अधिवेशन के अध्यक्षता किसके द्वारा किया गया था दीर आईट आसर मौलाना मजहरूल हक के द्वारा कॉंग्रेस टॉपिक दिया जा चुका है जरूर उसे देख लें 75 प्लस उसमें आपको बताया गया है जो कि घटना चक्र के बुक से लिया गया था क्लास के दाश्ट में थमनेल सो करेगा आप लोग उसे जरूर देख लें गंगा के मैदान में उरवर्ता के बने रहने का कारण क्या है बार के वज़ा से वार्सिक बार आता है नया नया मिट्टी आता है इसी वज़ा से क्या होता है उरवर्ता बना रहता है मिट्टी में चलिए मैच करिए क्या होगा कहरें कौन सा यहाँ पे सही मैच किया हुआ है तराई छेतर के लिए option नमर जो आपका यहाँ पे D है उसने कटे बन दिये आदरपंड पाती जो है तराई छेतर बिल्कुल सही है अलपाइन दिया हुआ यहाँ पे राजस्थान अलपाइन के लिए आप ध्यान रखें परवतिये छेतर हो जाएगा उसने कटे बन दिये सदा बाहर option नमर ए दिया हुआ है इसके लिए आपको सहादरी और जो पूर्वी हिमाचल है यह टिक करना है कौन सी नदी असम और अरुनाचल परदेश के मद्दे में शीमा बनाती है नमर फुट्टी का सही जवाब है option नमर ए संकूस निमन में से किस भारती राजक भारती राजी के सीमा बंगलादेश से अंतराष्टी सीमा नहीं बनाती है यहाँ पे ध्यान रखें बंगलादेश से पूछेगा पस्चिम मंगाल अशम मेगाले तिरपुरा मिजोरम यह सारे हैं इटिक कर देंगे यहाँ पे आप पस्चिमीक हाट के परवत से निक किसका उदाहरन है बी सही जवाब हो जाएगा ब्लॉक परवत का अंड़मान निकवार के सबसे उची चोटी नाम है स्टैंडल पीक किस दूइप परिस्थित है एराइट आंसर बताएगा उत्तरी अंड वहनिये उर्जादसक के रूप में किसे पिंड का बहार अधिकतम होगा कहाँ पर भी हो जाएगा आईट आसर धुरूप पर होगा बिहार में प्रवाहित होने वाली निम्न नदियों में से उत्तर की और प्रवाहित होने वाली कौन सी नदी है बताएगा देखिए जितने यहाँ पर नदी आपको दिख रहा है ना सब उत्तर दिशा से दच्छिन दिशा की और ही बहती है और यह सभी नदियां हिमाले वाली नदियां है जैसे आप हिमालियन नदी कहते हो इटिक करना है यहाँ पर कौन सा यहाँ पर सही मैच किया हुआ नहीं है option number A आपका यहाँ पर हो जाएगा सही जबव downs ध्यान रखेगा जिसे downs के बारे में अगर पूछेगा उस निकटी बंदिये घास मैदान गलत हो करके आप ऐसे ध्यान रखेगे उस निकटी बंदिये घास मैदान में लानोज, केमपास आता है, सलवास है, पार्क लेंड है, सवाना है यह सारे आते हैं और सितोष निकटी बंदिये घास का मैदान अगर पूछ ले इसके लिए आपको प्रेरी, पंपास, वेल्ड, स्टेपिज, डाउंस यह सारे बताने हैं ठीक है, यह ध्यान रखेगा, आप्शन नमबर फर्स्ट ही गलत है निम्लिकित मैंसे किस उर्जा का मान हमेशा धनातमक होता है यह राइट आसर, गतिज उर्जा का निम्लिकित मैंसे कौन से वायो मंदल के अस्तरों एवंग उनके अभिलक्षनों के सुमेलन में सही है देखिए, आप यहाँ पे ध्रूग जोती को ध्यान दे ध्रूग जोती का शमंद आयन मंदल से होता है आयन मंदल से होता है बाद वाकि सभी कतन यहाँ पे सही दिया हुआ है दी हो जाएगा राइट आपका और दी राइट नहीं कि साथ सुमेलन सही है सभी सही है बस दी को छोड़ करके इसलिए यह उप्षन आपका हो जाएगा निम्लिकत में से कौन सुमेलित है बताए नंबर फिप्टी का यह कह रहा है एक्सिमो कनाड़ा बिल्कुल सही है ओंग के बारे में जापान दिया हुआ है गलत है ओंग जो है आपका अंडवान और निकोबार भारत हो जाएगा लेप्स के लिए यहाँ पे भारत दिया गया है इसके लिए आपको यूड़ोपिय टूंडरा परतिश बताना है गोंड अफ्रिका दिया हुआ इसके लिए आपको भारत बताना है साहेदरी के नाम से जाना जाता है नंबर 51 का ओप्शन नंबर B पस्चिमी घाट निमलिकित मैंसे कौन प्रादियूपिय पठार का भाग नहीं है देखें, गारो, खाशी, जैंतिया, कर्भी, अंगलों, पहारिया यह सारे इसी का भाग है यहाँ पे आपको आप्शन नंबर E टिक करना है यह सारे यहाँ पे है न यह सारे ध्यान रखें प्राचीन चट्टान से मिलकर बनी है ऐसे ध्यान रखेंगा अगर सन्राचनात्मक द्रिष्टी से बात करेंगे तो यह सब ही प्राचीन दूप यह पठार की भाग में आते है और साथ में अगर कहेंगे किस पठार के नाम से इसे जानते है किस कहा का पठार कहा जाता है इन ही को मिखारे का पठार के नाम से आप जानते हो चमपारन में बताएं कि यूकाटन इस्टेट किंदू देशों को जोडता है ये राइट आंसर हो जाएगा मैक्सिको और क्यूबा को जोडती है या डैन्यूब नदी किस जगह गिरती है बताएं डैन्यूब ऑप्शन नमबर बी काला सागर में नमबर 56 कह रहा है जब भारती रिजर बैंक नगर आरक्षित अनुपात में वेधी करने की घोशना करता है तो इसका क्या मतलब है कि वानिजी पैंक के पास उधार देने के लिए कम पैसा होगा ये सही जवाब लारेंज वक्र का उप्योग किसी अर्थवबस्था में और शमानता के अस्तर को मापने के ल परसाने के लिए निमलिकित में से कौन सरकारी बजट में एक पूंजी प्राप्ती है डी राइट अंसर हो जाएगा सरकार द्वारा जनता से लिया गया उधार होता है जिन मुल्यों पर सरकार साजविनिक वितरन परणाली को बनाई रखने और बफर इस्टॉक बनाने के ल रित्ती है उसे इस रूप में जाना जाता है किस रूप में जानते हैं अधी प्राप्ति मुल्यों के रूप में भी हो जाएगा सही जवाब भारत में व्यापक मुद्रा में निमलिकित में से कौन से सामिल हैं बताएं और कह रहा है कि दिये गए कोट का अप्योग करके सही चुन कर बताएं तो आपको इसके लिए नंबर जनता के साथ मुद्रा बैंकों के पास डिमांड डिपॉजिट बैंकों के पास सावधिक जमा होगा आप्शन नंबर D यानि चौथा को छोड़के B टिक कर दिजेगा पहला दूसरा तीसरा तीनों साहिए निम्लिकित में से कौन सा या फिर कौन से सावधिक रिन के घटक है नंबर फर्स्ट सकेंड थर्ड तीनों हो जाएगा सही जवाब आप्शन नंबर D हो जाएगा गन्ने का उचित और पारिस सरमिक मूलिप अनुमोदन करता है आर्थिक मामलों पर केविनेट सर्चीव ए सही जवाब निम्लिकतान में से कौन सा कतान मुद्रा इस्पिती को संदर्वित करता है नंबर B मुद्रा इस्पिती को उलटने की एक प्रक्रिया है लेकिन बेरोजगारी पैदा करने पर उत्पारन को कम किये भी ना आप्शन B सही जवाब निम्लिकत कार्यकरम में से कौन सा अब देन दयाल अन्तुदे जो योजना है इसके रूप में जानते हैं आप आप्शन नंबर B हो जाएगार आज जानते हैं राष्टिये ग्रामीन आजी विकामिशन को बैंक वहतर है बैंक दर जो है वहतर होता है जिसमर भारतियर बैंक निम्न कोरीन पर दान करता है उप्शन नंबर B वानिजिक बैंकों को केवल मूलिक में वृध्धी के कारण राष्ट्री आयमे वेध्धी को कहा जाता है क्या कहते है सी राइड आजर नॉमिनल राष्ट्री आयमे वेध्धी कहते है अर्थ सास्तर वानिजिके संदर्व में गिल्ट एजड बाजार क्या है सी राइड आजर सुरक्षित बाजार होता है विधान परिशत की कुल सदस्यों में से कितने सदस्य राज में रह रहे सनात्त को द्वारा निर्वाचित होते है ये राइड आजर कुल का 1 by 12 सदस्य निमलिखित में से कि समिती का समन पंचायती राष्ट से नहीं है सभी का है जीवी के राव समिती लक्ष्मी सिंग्वी समिती है पीके गुंतन समिती है और दंतिवाला समिती है सभी का समन पंचायती राज से ही रहा है इटी करना निमलिखित में से कौन शाकारी भारतिय चुनाव आयूक का नहीं होता है ये राइड आजर पंचायतों का जो चुनाव कराना है ये राज चुनावायों का काम होता है निम्री खित मैंसे किसकी अध्यक्स्ता परदाहन मंतरी के द्वारा किया जाता है यहाँ पर सबसे पहले इस बात का धिहान रखना है आपको एक यहाँ पर देशे देखिए परदाहन मंतरी, राष्ट्री एक्ता परिशद, अंतरराजिये परिशद और विग्यानिक एवंग अध्योईक अनुसंधान परिशद की अध्यक्स्ता करते हैं यहाँ पर बच रहा है छित्रिये परिशद, इसकी अध्यक्स्ता गिरिह मंतरी के द्वारा किया जाता है समिधान और विधे के परिरक्षन, संरक्षन और परतिरक्षन का सपत ग्रहन करते हैं ओप्शन नमबर बी सही जवाब राष्ट्र पती, लोगसभा के कोई शदस्य, निमन में से किसे सम्मोधित करके अपना त्याग पत्र देते हैं सी सही जवाब, लोगसभा अध्यक्ष को सम्मोधित करने के बाद त्याग पत्र देते हैं और विश्वास प्रस्ताव के संदर में निमन में से कौन सा कथन सही है? ओप्शन नम्बर D. लोग सभा में इसे स्विकार करने का कारण बताना आवश्यक नहीं है. निमनिखित में से कौन सा यूग्म सुमेलित नहीं है बताएं? नम्बर D. पर आप ध्यान दें. राज पाल 154 सही है क्या? राज पाल का उलेख शम विधान के अनुच्छेद 103 पर में किया गया है. बाद वाकि सभी सही है. विधान परिशत के कूल सदस्यों में से किदने सदस्यों का अवपत्यक्च रूप से चुनाव होता है? पाँच बटे 6 सदस्यों का आपका ध्यान रखिएगा ए सही जवाब हो जाएगा. विधान परिशत के कूल सदस्यों में से पाँच बटे 6 सदस्यों का अवपत्यक्च रूप से चुनाव होता है और आप इसे दिहान रखिएगा एक वन बै जो 6 होता है इसका जो चुनाव है ये राजपाल के द्वारा नामीत किया जाता है. शिक्किम कुपूर राज का दर्जा निमन में से किस समिधान संसोधन द्वारा परदान किया गया था बी सही जवाब. 36 में समिधान संसोधन के तैद सामुदाइक विकाश कारक्यम के शुरवात कब होई थी? एर आइट अंसर वर्स उनिश्व बेरानवे में असोख महता समिती के सिफारिस्ट में निमन में से कौन सामिल नहीं था? नमबर C पर ध्यान दे अपने आर्थिक सुरोतों के लिए पंचैती राजस्थाओं के पास करा धान की अनिवारिष शक्ति हो कह रहा है न यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा C आपका जो है C होगा यहाँ पे बी नहीं होगा बी बिल्कुल सही कह रहा है C पर ध्यान दे कह रहा है किसी अस्तर पर कोई आरक्षन का प्रावधान नहीं होना चाहिए हाँ बिल्कुल C आपका बिल्कुल सही जबाब हो जाएगा B नहीं होगा ध्यान दे संसाथ सदस्षों के निरहता आयोगता के प्रेस्ण पर निर्णय लेता है कौन लेता है? Option number D भारतिय निर्वाचन आयोग के परामर्श से राष्ट पति साहब भारतिय निर्वाचन आयोग के नुसार एक राष्ट्रिय दल के रूप में मान होने के लिए एक राष्ट्रिय दल को कितने राष्ट्रियों में मानने ता प्राप्त राष्ट्रिय दल के रूप में होना आवश्चक होता है C राष्ट आयोगता कम से कम चार राष्ट्रियों में धात्वों की सकर्टा स्रेनी में सबसे अधिक क्रियासिल धात्व कौन सी है? बी राई टांसर पोटेशियम आपको ध्यान रखना है निम्रिकित में से कौन सा बल प्रकृति में सबसे सकतिसाली बल माना जाता है ये राई टांसर ना भी किये बल हो जाएगा यदि पिर्थिवी का गुरुत्वा करसन बल अचानक लुप्त हो जाए तो वस्तू के भार एवंग दरवमान का क्या आंतर पड़ेगा देखे जादी पिर्थिवी का गुरुत्वा करसन बल अचानक गायब हो जाता है तो शरीर का वजन और जो दरवमान है ना या दोनों क्या होता है शोन्नी हो जाता है ओप्शन नंबर 80 करना पड़ेगा वहाँ कौन से मूल रंग है जिनसे टिवी के परदे पर विभिन रंग प्रकट होते हैं लाल, हरा और नीला ओप्शन A सही जबाब हो जाएगा निमन मैं से कौन सा एक विटामिन शूरी के प्रकास की उपस्तिती में त्वच्चा में बनता है 86 का राइट आंसर हो जाएगा C विटामिन D इन में से कौन विशानु जनीत रोग नहीं है 6 रोग हो जाएगा परमानू के नाभिक का आकार होता है 10 to the power मैनस 15 मीटर सही जवाब सिरका और बेकिंग सोडा की अभिक्रिया से क्या बनता है B कारबन डाय ओक्साइट सही जवाब इस्तिरियों में अंडाशे होते हैं ओप्शन नमबर B दो होते हैं प्रकास संसलिशन के माध्यम से कुल इस्तिरिक्रित कारबन डाय ओक्साइट का लगभग आधा भाग कौन इस्तिरिक्रित करता है C राइट आंसर स्वेवाल टिड़ी यहने कि टिड़ा टिडली बिच्छो जिंगा सभी किस संग के उदाहरन है बताएं ओप्शन नमबर C आर्थो पॉड़ा के क्रिष्टली करन किसका उदाहरन है ए राइट आंसर भौतिक परिवर्तन का स्ट्रिप्टो माईशीन प्रतिजैविक किस जिवानों से प्राप्त किया जाता है ए राइट आंसर स्ट्रिप्टो कोकस ग्रिशस से मटर के पौधे में कितने जोरे गुनसूत्र होते है ओप्शन नमबर आपका C 14 हो जाएगर आईट आंसर नमबर में से कौन धमनी के समद में शही नहीं है नमबर C पर ध्यान दे कैर एक इन में रुधीर कम दवाब के साथ धीरे धीरे बैटा है यहां कथन क्या है गलत है बार दवा के शभी आप्शन सही है नमबर 97 कह रहा है माता पिता का रक्ट समूग और बच्चों में समभावित रक्त समूग क्या होगा देखे यहां पर ऐसे ध्यान दे नमबर फर्स्ट सही हो जाएगा A, A के लिए आपको ध्यान रख लेना है A और O होता है यहां पर B दिया हुआ है अगर B भी रहता है तो इसके लिए आपको B और O बताना है अगर A, B और A, B रहेगा आप यहां पर ध्यान रखें A, B, या फिर A, B तीनों सही है Option नमबर आपको यहां पर E टीक कर देना है गलत कथन कौन सा 1 है मिला आपको कौन सा कथन सुमेलित नहीं है पूछाना तो सबसे पहले आपको एक ही ध्यान यहां पर रख लेना है O, O अगर रहेगा O होगा A, A रहता है तो बिल्कुल है कि A और O होना होता है अच्छा अच्छा एक मिट यहां पर एक तो यह है नमबर थार्ड पर है B और B अगर रहेगा तो B और O होता है और अगर A, B A, B रहेगा A, B और A, B होगा इस तरह से आप इसे ध्यान रख लें नमबर कित मेंसे ध्वानी के चाल किसमे नियूंतम होती है नमबर कित मेंसे किसमे के अहरेक ध्वानी के चाल नियूंतम होती है A, सही जवाब हो जाएगा अल्कोहल में अल्कोहल राइट आंसर है नमबर कित मेंसे कौन कीटों से प्राप्त नहीं होता है डीर आई टांसर मोती नहीं होता है गुरत्वा कर्षन इस्थिरांग एक नियतांग है जिसका मान होता है option नमबर आपका भी हो जाएगा सही जवाब 6.67 into 10 to the power सही जवाब ग्रैफिन होता है option नमबर आपका भी सही जवाब हो जाएगा ग्रैफिन क्या होता है कारबन का नैनो प्रतिरूप सही जवाब DNA की द्विक कुंडलेनी संदचना किसके द्वारा दी गई थे 102 का हो जाएगा option नमबर बी वाटसल और क्रीक के द्वारा अधिकान्स प्रानियों के जवेद पदार्थ का लगवग 80% पदार्थ क्या है A.R.I. टांसर प्रोटीन हो जाएगा PM परणाम योजना किस से समंदित है बताएं A.R.I. टांसर हो जाएगा क्रीसी में राशानिक उर्वरग का संतुलित उप्योग से समंदित है 36 में राश्टी खेल का आयोजन आयोजित जो है ये किया गया है कहाँ पर 105 का आपको बताना है option नमबर B गुजरात में दादा साहब फाल के पुरुषकार 2022 किसने जीता है 106 का एराइट आंसर ध्यान रखियेगा आशा पारेक हाल ही में खबरों में रहा तारागेरी क्या है सी राइट आंसर इस्टिल्थ फिग्रेट है यह निमर वैसे किसे हाल ही में युनेश्कु द्वारा लर्निंग सिटीज के निवेश्विक नेटवर्क में सामिल किया गया है ओप्शन नमबर डी वारंगल को किया गया है तिलागाना क्या वारंगल है धिहान रखियेगा देश की पहली वन हेल्थ लैब का उदगातन बिहार के किस जीले में किया गया है ओप्शन ए मुझब परपूर में निमलिखित में से किस देश ने अपना पहला स्वदेश निर्मित सर्वाइकल कैंसर वैक्शिन लॉंच कर लिया सी सही जवाब भारत ने हाल ये में किस ने सयुक्त राष्ट सुरक्षा परिशद की अध्यक्षता ग्रहन किया है सी राइट आंसर बताईएगा घाना ने विहार विधान समाभवन के सताबदी समापन शमाहरो के मुक्य अतिथी का नाम बताईए कौन था आप्शन नमबर आपको ए बता देना है नरेंद्र मोदी रहे थे विश्व का सबसे बड़ा पांडूल इपी पुस्त काले कहां पर बनाया जा रहा है सी सही जवाब गुजरात में प्रोजेक्ट जोडावर शुरू किया गया आप्शन नमबर आपका ए सही जवाब भारतिय शैना के द्वारा हाले में भारत की पहली खारे पानी से जलने वाली LED लाल्टेन रोश्णी किसके द्वारा लाउंच किया गया सी राइट आउसर गितिंद्र सिंग के द्वारा फल्गु नदीबर भारत का सब से लंबा रबरबान कितने के अनुमानित लागत से बनाया गया है ए राइट आउसर 324 करोर रुपई से मत परदेश कुनो पालंपूर राष्टी उद्ध्यान में कितने अफरिके चीते छोड़े गए सी राइट आउसर आठ डायमंड लिग खिताब जीतने वाले पहले भारती एथलेट कौन है नीरत चोपरा भी सही जवाब कौन सा बैंक भारत में इलेक्ट्रोनिक बैंक गारेंटी करने वारा पहला बैंक बन गया HDFC सी राइट आउसर किस फिल्म को 2023 में पंचानवेवें अकाद्मी पुरुषकारों के लिए भारत की अधिकारिक प्रविष्टी घुषित किया गया है चैलो सो ए राइट आउसर संगाही जो सहीयोग संगठन है सिखर समिलन 2022 हाले में कहां पर आयोजित किया गया था डी राइट आउसर कहां पर हुआ था उजबिकिस्तान बताईएगा राज उर्जा और जर्वायू सुचकांग 2022 में कौन सा राज सीर्ष पर है ए राइट आउसर गुजरात भारत का पहला पसू स्वास्त सिखर समिलन हाले में कहां पर आयोजित किया गया ओप्शन सीराइट आउसर नई दिल्ले में विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है ए राइट आउसर 16 सितंबर को वैस्विक भूख सूचकांग 2022 में भारत का अस्थान बताईए 107 है एसा ही जवाब हो जाएगा नजला बॉडेन रोम धने किस देश की पहली महिला परधान मंतरी बन गई है ओप्शन नमबर सीराइट आउसर त्यूनेशिया की नेमिन में से कौन 22 में विधी आयोक के अध्यक्ष है सीराइट आउसर रितुराज अवस्ति है बिहार के किस जिले में पैलेट प्रजेक्ट के रूप में मुख्यमंतरी डिजिटल स्वास्त कारिकम सुलवात हुआ है सी बताइएगा नालंदा राइट आउसर हो जाएगा देखिए राम चांदर मान जी एक प्रसित भोजपूरी नर्तक, लोक कलाकार और पदम स्रीव से सम्मानित जो कि 7 सितंबर 2022 को 96 वर्ज की आयो में इनका निधन हो गया बिहार के किस जिले से समंदित है बताइए भी बताइएगा शारन जिले के थे निवन में से किसे राष्ट्रिय पिछला वर्ग आयोक का अध्यक्ष न्यूक्त किया गया है हंस राज गंगा राम अहीर डी हो जाएगा सही जवाब जगदीब धनकर भारत के उपराष्ट पती हैं कितने नंबर के सी राई टांसर 14 हुए है रिशी सुनक को हाल ही में यूके के संतावन में प्रधान मंतरी के रूप में चुना गया है निमलिकित में से वे किस पार्टी से समन्दित है बताएं ए राई टांसर कंजर्वेटीव पार्टीव से 1835 में पहला जिला इस्कूल कहाँ पर खोला गया था यहाँ पे आपको पत्ना ध्यान रख लेना है और अभी इसे ही न पत्ना हाई श्कूल के नाम से आप जानते हो वर्च 2021 में यहो कि उत्पदक्ता के मामले में बिहार का कौन सा जिला सिर्ज पर रहा ए बेगू शराय बिहार में निम्न में से कौन सा जिला मक्का की फैसल का मुख उत्पदक के नाम से आप जानते हो आप्शन नमबर बी सही जवाब कठिहार केंदरिया बजट 2022 तईस में कितनी राशी की परिव्याय से रेजिंग एंड एक्सिलिरेटिंग MSME पर्फार्मेंस प्रोग्राम को शुरू करने का प्रस्ताफ किया गया है रखा गया है आप्शन नमबर C हो जाएगा 6000 करोर रुपए से केंदरिया बजट 2022 तईस में वर्ष 2022 तईस में कितने इसकी लिंग E-Labs की अस्थापना की जाएगी आप्शन नमबर A राइट असर 75 हो जाएगा सही जवाब भारत ये 1 इस्तिते रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में विरिक्छावरन का छेदर कितना है आप्शन नमबर D बताइएगा 2341 वर्ग किलोमीटर सही जवाब है भारत में वन इस्तिते रिपोर्ट जो 2021 है इसके अनुसार सरवाधिक वनावरन परतिसत वाला राज्य या फिर किंद्रसासित परदेश परतिसत के हिसाब से पूछा है ये सही जवाब बताइएगा लक्ष द्वीब लास्ट कोश्चन देख रहे हैं आज का भारत वन इस्तिते रिपोर्ट 2021 के अनुसार भारत में कुल विरिक्षावरन का छेतर कितना है ऑप्शन नमबर सी राईट रांसर 95,748 वर ये किलोमीटर हो जाएगा बिल्कुल सही अभी आपने अर्शाठवी विप्यसी के लिए प्रैक्टिस सेट देखा आशा करता हूँ कि आपके लिए अच्छा रहा होगा करी इंटरफियर्स आप लोगों को थमनिल सो कर रहा है आप लोग इस चैनल पर आकर चैनल को जोईन कर ले